हेलो students, आज हम देखने वाले हैं टेस्ट एग्जामिनेशन जो बोर्ड पैटर्न पर बेस्ड है और हो सकता है इसमें कि ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चन बोर्ड पेपर में भी आ जाए। तो maths 2 के लिए है, ज्योमेट्री के लिए और क्लास टेंथ के लिए तो है ही ऑब्वियसली, क्योंकि बोर्ड पेपर का नाम ही लिया है मैंने। तो स्टूडेंट टाइम गवाएंगे नहीं, हम डायरेक्ट सॉल्व करेंगे। और अगर आपको सिर्फ पेपर ही देखना है तो मैं शॉर्ट वीडियो में अपलोड करते ही रहता हूँ, उसमें मैं ये अपलोड कर भी दूंगा और आप उसमें जाकर देख सकते हो, मेरे प्लेलिस्ट वगैरह चेकआउट कर सकते हो। और मैं लगभग अभी तक सभी टॉपिक्स maths 1, maths 2 और science 1 इसके पूरे तरह से वीडियो मेरे ऑलरेडी अपलोडेड है। अगर आपको देखना ही है तो वो सर्च करना और उसके आगे science एक्सप्रेस 9 लिखना, तो आपको वो वीडियोस मिल जाएंगे। स्टूडेंट क्वेश्चन फर्स्ट है, choose the correct alternative. Choose the correct option पे देखो 4 मार्क्स के लिए 4 क्वेश्चन दिए गए हैं और उसमें से हम पूरी तरह से सॉल्व करेंगे। फर्स्ट क्वेश्चन है, in the figure B D is 7, B D 7 देकर है, डी सी 5 देकर है, B dash D dash C यानी कि बी और सी इसके बीच में कहीं तो भी डी ये पॉइंट है, तो triangle area of triangle A B D, A B D upon area of triangle A D C, A D C. So दो ट्रायंगल सिमिलर है या नहीं ये तो हमको बताया नहीं, बट उनका रेशो हमको पूछा गया है। स्टूडेंट दो ट्रायंगल्स का रेशो अगर पूछा गया होगा तो उनका रेशो क्या रहता है, उनके एरिया का रेशो क्या होगा, one by two base into height. So question 1 का ए और उसका फर्स्ट देख रहे हैं हम। So area of triangle A B D upon area of triangle A D C क्या रहेगा, one by two into base A B D. A B D का बेस क्या है, B D, B D into height. अब इसकी हाइट ए डी तो नहीं होगी तो ए एच वगैरह लेंगे तो हम इसको नाम दे देंगे एच हाइट के लिए फिलहाल में। उसके बाद इसका भी one by two into base, इसकी बेस क्या है ए डी सी का डी सी इंटू इसकी भी हाइट क्या होगी एच। देखो स्टूडेंट वर्टेक्स एक कॉमन है और वहां से हाइट आ रही है तो हाइट की लेंथ भी कॉमन ही होगी, क्योंकि ए कॉमन वर्टेक्स है ना, तो इसकी हाइट भी सेम ही होगी, इसलिए ये हाइट तो कट गई, हाफ हाफ तो इधर भी है, सो बचा क्या सिर्फ B D upon D C जिसकी वैल्यू हमको देकर है। समझ में आया? सो बी डी कितना है 7 और डी सी कितना है 5। या तो आप सीधा सीधा B D upon D C लिख सकते थे और रीजन आपको पता ही था होगा कि सेम हाइट अगर होगी तो फिर सिर्फ बेस के प्रपोर्शन में ही रहता है। सो सेवन बाय फाइव ही हमारा आंसर होना चाहिए था, जो कि ऑप्शन सी है, सेवन is to five ये हमारा आंसर होना चाहिए। ओके, उसके बाद में क्वेश्चन सेकंड देखेंगे, angle A C B is inscribed in arc A C B. अब ये थोड़ा सा घुमाकर पूछा हुआ है इसलिए मुझे इसमें करेक्शन भी करना पड़ा। लास्ट में मुझे 290 को इरेज करके 230 देना पड़ा था मुझे मेरे students को, तो क्यों देना पड़ा उसका हम रीज़न देखेंगे। तो सर्कल है, सेंटर ओ है, एंगल ए सी बी देकर है, सो ये हो सकता है। सो ए सी बी देकर है, इसलिए देखो सी देकर है 65, ये बीच में है तो सी 65 और ये है ए सी बी, ठीक है। सो ये एंगल जो ए सी बी है वो है 65 और ये आर्क ए सी बी में इंस्क्राइब्ड है, ठीक है। यहाँ तक समझ में आया। अब find measure of arc A C B, A C B इसका आर्क का मेजरमेंट हमको पता करना है। तो क्वेश्चन अगर देखा जाए तो ये 2 मार्क्स का थोड़ा सा वेटेज रखता भी था, 2 मार्क्स के लिए भी अगर ऐसा क्वेश्चन पूछे तो कोई दिक्कत नहीं, या तो फिर 1 मार्क के लिए इन्होंने चूज द करेक्ट अल्टरनेटिव की जगह पर क्वेश्चन में भी देते थे 1 बी में, तो भी कोई प्रॉब्लम नहीं रहती थी, क्योंकि उतना वेटेज वो रखता है क्वेश्चन। क्योंकि देखो आर्क ए बी का मेजरमेंट क्या होगा, measure of arc A B ये कितना रहेगा, twice measure of angle A C B, इसके डबल रहेगा ना ये, क्यों, इंस्क्राइब्ड एंगल थ्योरम कहता है ऐसा, इंस्क्राइब्ड एंगल थ्योरम, ठीक है, इसके हिसाब से ये हो सकता है। तो इसका मीनिंग है कि measure of arc A B कितना होगा, 2 into measure of angle A C B कितना है 65, और 65 टू ज़ार फाइव टू ज़ार टेन, सिक्स टू ज़ार twelve plus one thirteen, one hundred thirty degree आया। समझ में आया। अब ये जो एंगल है 130, ये और ये वाला आर्क, ये दोनों आर्क मिलाकर क्या बन रहे हैं, पूरा सर्कल। इसलिए अगर आपको measure of arc A C B निकालना है तो 360 में से इसको माइनस करना पड़ेगा। So hence measure of arc A C B is equals to 360 minus measure of arc A B. Major arc पूछा है इसलिए माइनर आर्क को 360 में से माइनर माइनस कर रहे हैं हम। सो 360 माइनस ये 130, सो 0, 6 में से 3 गए 3, 3 में से 2 गए 2, इसलिए 230 डिग्री ये उसका मेजरमेंट आ रहा है। तो दो जगह कैलकुलेशन थी इसलिए ये 2 मार्क्स के लिए भी पूछते थे, अगर इजी पेपर निकालना होता था उनको तो ये 2 मार्क्स के लिए, नहीं तो 1 बी में तो भी इसको यूज़ करना था, ये मेरा पर्सनल ओपिनियन है। तो इसका आंसर 230 होना चाहिए, जो कि ऑप्शन हमारा डी है, ऑप्शन डी 230 डिग्री। इसके साथ ही क्वेश्चन 2 तो खत्म हुआ, 3 देखेंगे हम। Height and base of right angle triangle are 24 and 18, right angle triangle है, ठीक है, ये है राइट एंगल ट्रायंगल। थोड़ा सा फोल्ड करने का टाइम आ गया, ठीक, या तो इसको ऐसे रख देंगे हम, 24 है हाइट, बेस है 18, ठीक है। So find the hypotenuse, hypotenuse उन्होंने पूछा है। सो हाइपोटेनस का square is equals to height का स्क्वायर प्लस बेस का स्क्वायर। नाम देने की जरूरत नहीं है, हम तो मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन ही देख रहे हैं, इसलिए इसको सॉल्व करो या मत करो, रफ में सॉल्व करो, कोई प्रॉब्लम नहीं, उनको तो ऑप्शन से ही लेना देना है फर्स्ट क्वेश्चन में। इसलिए हाइट का स्क्वायर है 24 का स्क्वायर प्लस बेस का स्क्वायर है 18 का स्क्वायर। 24 का स्क्वायर मुझे पता नहीं है, फिर मैं क्या करूँगा, फोर फोर ज़ार सिक्सटीन, वन कैरी, फोर टू ज़ार एट, एट टू ज़ार sixteen plus one seventeen, one carry, two to ज़ार four plus one five, five hundred seventy six. अब इसमें मैंने कौन सा शॉर्ट ट्रिक यूज़ किया है, अगर आपको समझ में आ गया होगा तो बहुत ही अच्छी बात। 8 का स्क्वायर 64, 4 लेता हूँ मैं, 6 कैरी, ये तीनों का मल्टीप्लाई, एट टू ज़ार सिक्सटीन, सिक्सटीन वन ज़ार sixteen, sixteen plus six twenty two, two carry, one का square one, one plus two three, three hundred twenty four, six plus four ten, one carry, seven plus three ten, one carry, five plus one six plus three nine, nine hundred आया हाइपोटेनस का square. So hypotenuse is equals to 900 का स्क्वायर रूट 30। सो ये 30 आंसर हमारा होना चाहिए, सभी सेंटीमीटर में देकर है इसलिए ये भी सेंटीमीटर में, सो 30 सेंटीमीटर हमारा ऑप्शन बी 30 सेंटीमीटर ये ऑप्शन में होना चाहिए। तो ये हमारा क्वेश्चन थर्ड का आंसर था। आप बीच बीच में देखते जाओ, वीडियो पॉज करते जाओ, मैं तो आप बार बार बताने में कभी कभी डेढ़ डेढ़ घंटे का वीडियो हो जाता है, फिर अपलोड करने में प्रॉब्लम जाती है, इसलिए जहाँ पर स्पीड जरूरी है वहाँ पर मैं स्पीड का यूज़ करूँगा। क्वेश्चन फोर्थ है student, find the curve surface area of a cone of radius 7 and height 24। So सबसे पहले तो हम एग्जाम्पल समझने के लिए, क्योंकि ज्योमेट्री का पेपर है तो डायग्राम तो आना ही चाहिए, सो हम थोड़ा सा एक डायग्राम का सपोर्ट लेते हैं। ये है कोन, ये है उसका बेस, ये है उसकी रेडियस और ये है उसकी हाइट, और ये जो कर्व रहती है वो स्लैंट हाइट रहती है, ठीक है। सो रेडियस है 7, हाइट है 24। So R is equals to 7 centimetre, height is equals to 24 centimetre. Curve surface area पूछा गया है, यानी कि इसको छोड़ दो, ये, ये वाला घुमा हुआ, और कर्व सरफेस एरिया के लिए फॉर्मूला है पाई आर एल, इसलिए पहले तो हमको एल पता होनी चाहिए जो कि स्लैंट हाइट है। So hence L is equals to under root H square plus R square होती है। सो एच स्क्वायर कितना है, 24 का square plus R square means 7 का स्क्वायर, 24 का स्क्वायर इसके पहले अभी निकाला था हमने 576, plus seven का स्क्वायर फोर्टी नाइन, इसको प्लस करेंगे हम, six nine plus six fifteen, one carry, seven plus eight nine ten eleven twelve, one carry, five plus one six, six hundred twenty five. Hence L is equals to twenty five, twenty five का स्क्वायर रूट, सॉरी स्क्वायर है सिक्स हंड्रेड ट्वेंटी फाइव। अब हम कर्व सरफेस एरिया निकालेंगे। So hence curved surface area of cone is equals to pi R L. Okay, pi की वैल्यू अभी सोचेंगे नहीं, हम पहले आर की वैल्यू लिखेंगे सेवन, एल की वैल्यू लिखेंगे हम twenty five, twenty two by seven अगर लूँ मैं तो ये सेवन कट सकता है, इसलिए मैं ट्वेंटी टू बाय सेवन ही लूँगा। सेवन सेवन कट हो चुके हैं। So twenty two into twenty five है, twenty five to ज़ार fifty, five carry, twenty five to ज़ार fifty plus five fifty five, so five hundred fifty centimetre square ये हमारा ऑप्शन बी है, जो कि हमारा आंसर होना चाहिए। सो बी ये हमारा ऑप्शन है five fifty centimetre square. So student ये था हमारा क्वेश्चन वन का ए। देखो अब मैंने क्वेश्चन वन टू थ्री उसके बाद और फोर ये क्वेश्चन सॉल्व करके बता दिए हैं, और फिर से यहाँ पर भी मैं बता देता हूँ कि ये वाले क्वेश्चन हमने देखे हैं अभी तक। उसके बाद स्टूडेंट क्वेश्चन वन का बी है कि in figure angle L is thirty five degree, so find measure of arc M N. Measure of arc M N find करना है, और ये बहुत ही इजी है क्योंकि अभी हमने इंस्क्राइब्ड एंगल थ्योरम देखा था क्वेश्चन टू में, वैसे ही इसमें भी देखना है। So measure of arc M N is equals to twice measure of angle M L N, inscribed angle theorem के हिसाब से, इंस्क्राइब्ड एंगल थ्योरम। अब वन मार्क का है इसलिए देखो चार क्वेश्चन है और चार मार्क्स के लिए एक ही मार्क के लिए, इसलिए ज़्यादा मेहनत वाला काम नहीं है और ज़्यादा पेज भराने का भी काम नहीं है। So two into measure of angle M L N thirty five, so hence measure of arc M N is equal to thirty five to jar seventy degree, ये हमारा आंसर होना चाहिए। उसके बाद ही क्वेश्चन टू देखेंगे हम। Triangle A B C similar है पी क्यू आर को, अगर A B by P Q है four is to five, so then area of triangle का रेशो पूछा गया है। तो फिर से अगर ट्रायंगल्स सिमिलर है तो उनका रेशो जो रहता है एरिया का वो साइड के स्क्वायर के रेशो कितना रहता है, ये तो बहुत ही इजी क्वेश्चन है। So hence area of triangle A B C upon area of triangle P Q R, ये क्या रहेगा, A B square upon P Q square. So A B square upon P Q square देकर ही है A B upon P Q four is to five, so four square upon five square, four four jar sixteen और फाइव फाइव जार ट्वेंटी फाइव। कुछ रिड्यूस होता है क्या? नहीं, इसका मतलब यहाँ पे आंसर हमारा खत्म होता है।
इसके साथ ही क्वेश्चन थर्ड देखेंगे, what is the slope of X axis and Y axis. तो स्टूडेंट आपने देखा ही होगा कि स्लोप का फॉर्मूला क्या है कि y two upon y two minus y one upon x two minus x one रहता है। सो सबसे पहले हम लिखेंगे slope of X axis y two minus y one upon x two minus x one. अब स्टूडेंट जब कोई, अ, एक्स एक्सिस होगा या एक्स एक्सिस को कोई पैरेलल होगा ना, तो उसके जो एक्स कोऑर्डिनेट होते हैं वो तो आपको मिल जाएंगे, बट वाई कोऑर्डिनेट जीरो रहेगा ना, क्योंकि वो एक्स एक्सिस पर है वो पॉइंट। जैसे कि ये है, ये है एक्स एक्सिस और ये है वाई एक्सिस। अब कोई पॉइंट एक्स एक्सिस पर है या तो खुद एक्स एक्सिस की भी बात करूं मैं, तो वाई की वैल्यू क्या रहेंगी, जीरो ही रहेंगी ना, आ रहा है समझ में? इसलिए वाई टू वाई वन ये क्या रहेंगे, zero. So hence zero minus zero upon x two minus x one. और जीरो से कोई भी चीज, अ, जीरो को कोई भी चीज से डिवाइड अगर आप करते हो तो उसका आंसर जीरो ही रहने वाला है, इसलिए इसका आंसर जीरो है। हो गया, मिल गया आधा मार्क। फिर वाई एक्सिस का स्लोप पूछा है आधे मार्क के लिए, slope of Y axis is equals to फिर से y two minus y one upon x two minus x one. और अब कोई पॉइंट अगर ये वाई एक्सिस पर है या खुद वाई एक्सिस भी होगा तो एक्स एक्सिस पर तो उसका कोई पॉइंट हो रहा ही नहीं है, तो एक्स एक्सिस पर क्या रहेगा, जीरो। सो इसलिए ये वैल्यू क्या हो गई, zero. Y two minus y one upon zero minus zero. और कोई भी नंबर को जीरो से अगर आप माइनस करते हो तो उसका आंसर आप निकाल नहीं सकते, मीन्स not डिटरमाइन, उसका आंसर आप तुम सॉल्व नहीं कर सकते, जीरो से डिवाइड नहीं कर सकते, सो नॉट डिटरमाइंड। और ये हमारा आंसर हो गया एक मार्क्स के लिए। ओके, उसके बाद क्वेश्चन फोर्थ जो कि लास्ट है क्वेश्चन वन बी का, find the surface area of sphere of radius seven centimetre. एक स्पीयर है, उसकी रेडियस देकर है सेवन सेंटीमीटर, पाई की वैल्यू यूज करना है ट्वेंटी टू बाय सेवन, तो उसका सरफेस एरिया पूछा गया है। और सरफेस एरिया का फॉर्मूला है four pi r square. So surface area of sphere क्या है, surface area of sphere four pi r square. So four into pi मतलब क्या है, twenty two by seven use करो, और आर स्क्वायर मीन्स सेवन का स्क्वायर, सो सेवन का स्क्वायर मीन्स सेवन इंटू सेवन होता है, seven seven cut, so twenty two four jar eighty eight into seven, eight seven jar fifty six, five carry, eight seven jar fifty six plus five sixty one, so six hundred sixteen centimetre square, ये उसका आंसर होना चाहिए ही चाहिए। तो देखो स्टूडेंट वन मार्क के वेटेज रखते थे ये क्वेश्चन वन बी के जो क्वेश्चंस है, और उसको सॉल्व हमने यहाँ से स्टार्ट किया था क्वेश्चन वन बी से, वन टू थ्री और ये है फोर्थ वाला, ठीक है। तो इसलिए अब आप ये मत बोलो कि फास्ट में बता रहे हो सर, या तो फिर फास्ट में आप पेज वगैरह पलटा दे रहे हो, तो इसके लिए तो अपना इलाज नहीं है, क्योंकि वीडियो सच में बड़ी हो गई ना तो प्रॉब्लम बहुत ही जाता है। वो मेरा तो मुझे ही पता क्या एडिट वगैरह करना वो कॉम्प्लिकेटेड है थोड़ा सा। उसके बाद स्टूडेंट क्वेश्चन टू ए के लिए थ्री क्वेश्चन है, कोई भी दो क्वेश्चन सॉल्व करने हैं और उसके साथ में ही ये एक्टिविटी बेस्ड क्वेश्चन है। और ये मेरा पर्सनल फेवरेट क्वेश्चन है, क्योंकि मैथ वन रहो या टू रहो, ये हमको मार्क्स कमाने में या बोलो फ्री के मार्क्स देने में ये क्वेश्चन कभी भी कमी नहीं करता। घुमा फिरा कर बस वहीं पर वो पूछते हैं। ये बहुत ही अच्छी बात है। जो स्टूडेंट study वगैरह करने में थोड़े वीक है ना, उसके लिए तो वरदान ही है ये क्वेश्चन। बस थोड़ा सा लॉजिक लगाने की देर है हमको और फिर मैजिक हो जाता है। हमको चार मार्क्स से फुकट में दे रहे हैं, फ्री ऑफ कॉस्ट, ठीक है। तो देखेंगे, चलो सॉल्व करते हैं। Complete any two activities from the following, कोई भी दो एक्टिविटी सॉल्व करना है और फोर मार्क्स के लिए, इसलिए टू टू मार्क्स की वेटेज रखते हैं ये question. In figure P S is a tangent, P S tangent है, पी आर सेकेंट है, पी क्यू है थ्री पॉइंट सिक्स, पी आर है टेन, पी एस को फाइंड आउट करना है और टेंजेंट सेकेंड सेगमेंट थ्योरम कहता है कि P S square is equal to P Q into P R, P Q into P R, ये है टेंजेंट सेकेंड सेगमेंट थ्योरम। देख लो, P S square is equal to P Q into P R, इसमें क्यू आर का कोई भी लेना देना नहीं है, ये बात आप याद में रखो। और अब वैल्यू तो सब देकर ही है, टेन तो ऑलरेडी उन्होंने लिख लिया। अब किसको अगर याद नहीं आया यहाँ पे क्या लिखना है तो नीचे देख लो टेन, और टेन किसकी वैल्यू थी, पी आर की, इसलिए ऊपर पी आर लिख दो। ओके, दूसरी बात यहाँ पर थर्टी सिक्स देखे, कौन से नंबर में टेन मल्टीप्लाई करो तो थर्टी सिक्स होगा, थ्री पॉइंट सिक्स, और थ्री पॉइंट सिक्स यहाँ पर आएगा, और थ्री पॉइंट सिक्स किसकी वैल्यू थी, पी क्यू की, इसलिए मुझे एक्टिविटी पसंद है। ठीक है, नीचे ऊपर देखो उसके आंसर आपको वही घुमा फिरा कर मिल जाएँगे, ये बार बार कहता हूँ मैं। तो पी क्यू की वैल्यू क्या है थ्री पॉइंट सिक्स, और थ्री पॉइंट सिक्स में अगर टेन मल्टीप्लाई करें तो थर्टी सिक्स, हेंस पी एस का स्क्वायर आया थर्टी सिक्स, तो पी एस कितना होगा थर्टी सिक्स का स्क्वायर रूट सिक्स, तो ये सिक्स सेंटीमीटर हम लिख नहीं सकते क्योंकि यहाँ पर वैल्यू का यूनिट देकर नहीं है, है ना। उसके बाद में क्वेश्चन टू है, draw a circle with radius. अब ये एक्टिविटी बेस्ड भले ही है बट हमको सर्कल ड्रॉ करने के लिए कहा गया है, इसलिए चलो हम सर्कल ड्रॉ करते हैं और नीचे स्टेप्स देकर है, उस स्टेप्स का हमको यूज़ करना है, उसको फॉलो करना है। तो फर्स्ट है draw a circle with centre O, radius three point six centimetre है, तो ये रेडियस लेने के लिए स्केल तैयार, थ्री पॉइंट सिक्स रेडियस लेनी है, सो इसलिए मैं आयरन टिप रखता हूँ थ्री पॉइंट सिक्स पर, ये थ्री पॉइंट फाइव है, ये है वन थ्री पॉइंट सिक्स, ठीक है। सो ये थ्री पॉइंट सिक्स से लेने के बाद ये ज़ीरो पर अगर मैं लेकर जाऊँ तो ये है 3.6। ओके, तो ये हो गई 3.6 की रेडियस। तो यहाँ पर रखता हूँ मैं, थोड़ा सा दो लाइन ऊपर के कम से कम छोड़ देने चाहिए आपने, और उसके बाद ही आपने यूज़ करना चाहिए, क्योंकि ऊपर का अगर काम पड़ गया तो पड़ गया, इसलिए इसको मैं ड्रॉ करूँगा। ये कर लिया है मैंने ड्रॉ। ये है सेंटर, ठीक है, सेंटर उन्होंने कहा है ओ, सो ये है centre O. Take point P on the circle, कहीं पर भी लो कोई प्रॉब्लम नहीं, मैं यहाँ पर लेता हूँ point P. Draw ray O P, ray O P को ड्रॉ करो, तो ये ओ, ये चला पी, ठीक है, ड्रॉ कर लिया। Draw line L perpendicular to ray O P, ray O P को परपेंडिकुलर लाइन ड्रॉ करनी है जिसका नाम एल लेना है हमको। अब इसमें थोड़ा डिस्टेंस कम करता हूँ मैं, रेडियस से थोड़ा कम डिस्टेंस ही चाहिए, बट इतना चाहिए कि आपका चौक फिरना चाहिए, ये जो कंपास है आपका ये अच्छी तरह से मूव होना चाहिए। सो मैं पॉइंट पी पर रखता हूँ, इधर एक आर्क, इधर एक आर्क, ठीक है, समझ में आए। अब मैं इसको थोड़ा सा एक्सपांड करता हूँ। अब यहाँ पर रखूँगा मैं और ऊपर नीचे आर्क मैं यूज़ करूँगा, ऊपर नीचे। फिर यहाँ पर रखता हूँ मैं ऊपर नीचे, डिस्टेंस सेम ही रखना है। अब ये दो पॉइंट्स मिल गए, ये दो पॉइंट को लाइन जॉइन, ज्वाइन कर दो, जो कि लाइन एल नाम रहेगा और वही होगी हमारी टेंजेंट। ये है लाइन एल, ये है परपेंडिकुलर और line L is the required tangent to the circle, और ये लाइन एल हमारा आंसर है। सो ये था हमारा क्वेश्चन नंबर टू ए का टू, ठीक है। सो इस टाइप से कंस्ट्रक्शन करना रहता है और टू मार्क्स है फ्री ऑफ कॉस्ट वाले। उसके बाद क्वेश्चन है student question third, write the values of the following trigonometric ratios. अब यहाँ पर ये रिसाइटेशन का काम है, यहाँ पर हमको याद होना चाहिए कि ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियोज कौन से कौन से थे। सो साइन थर्टी की वैल्यू क्या रहती है, one by two, cos thirty की वैल्यू है root three by two, टेन फोर्टी फाइव की वैल्यू है वन और साइन सिक्सटी डिग्री है root three by two. So ये अगर आपको पूरे पता है तो ही इसको सॉल्व करो, एक भी पता नहीं है तो इसमें रिस्क लेना नहीं, ऊपर के दो सॉल्व कर सकते हो आप, ये और वाला क्वेश्चन है, ठीक है। या तो एक्स्ट्रा सॉल्व करना है तो कर सकते हो आप, बट टाइम मैनेजमेंट फिर प्रॉपरली आना चाहिए, नहीं तो दो घंटे में पेपर खत्म नहीं होगा और आप एक्स्ट्रा ही लिखते जाओगे तो उसके मार्क्स तो मिलते नहीं है, बट एक्स्ट्रा एक इंप्रेशन वो teacher पर पड़ते रहता है, तो वो एक अच्छी बात होती है। क्वेश्चन टू बी में है स्टूडेंट के, सॉल्व एनी फोर, कोई भी चार क्वेश्चन सॉल्व करने हैं, फाइव क्वेश्चन है और एट मार्क्स के लिए, यानी कि टू मार्क्स का वेटेज क्वेश्चन टू रखता है, थ्री मार्क्स का वेटेज क्वेश्चन थ्री रखेगा, वन मार्क का क्वेश्चन वन ये वेटेज रखता है। In triangle M N P, N Q is the bisector of N. Triangle M N P है, उसमें एन का बाइसेक्टर है एन क्यू, यानी कि M N Q is equals to Q N P, ये दोनों एंगल सेम है क्योंकि उसने डिवाइड कर दिया है। एम एन है फाइव देकर ही है, पी एन है सेवन ये भी लिख कर है, और एम क्यू है two point five, then find Q P. तो इसको सॉल्व करेंगे हम, और अगर आपको पता होगा प्रॉपर्टी ऑफ एंगल बाइसेक्टर तो बहुत ही अच्छी बात है, अगर वो पता है तो दो मार्क्स कॉन्ग्रेचुलेशंस आपको ऑलरेडी मिल गए ही समझो। तो क्वेश्चन टू बी उसका फर्स्ट देख रहे हैं हम। So N Q is the bisector of angle N in of angle N के जगह angle M N P in triangle M N P. एक सेंटेंस हमने जो देकर है वही बढ़ाया, ऐसा कुछ एक्स्ट्रा बढ़ाया नहीं है, ठीक है। So hence M N upon P N is equals to M Q upon Q P, M N upon P N is equals to M Q upon Q P. समझ में आ रहा है? ये है angle bisector theorem. So property of, of angle bisector, angle bisector की ये प्रॉपर्टी है, और अगर ये प्रॉपर्टी है तो बस वैल्यू पुट आउट करो, मिल गया हमको आंसर। सो एम एन की वैल्यू है फाइव, पी एन की वैल्यू है सेवन, एम क्यू की वैल्यू है टू पॉइंट फाइव, तो क्यू पी यानी कि ये जो पूछा गया है उसकी वैल्यू क्या है वो तो पता करना है। सो क्यू पी इधर डिवाइड है, इधर जाने के बाद multiply, so five Q P is equals to two point five, और ये सेवन इधर डिवाइड है, इधर जाने के बाद multiply, so Q P is equals to two point five into seven, ये फाइव मल्टीप्लाई है, इधर आने के बाद डिवाइड हो जाएगा। So two point five one are two point five, two point five two are five, then Q P is equals to टू थ्री ज़ार सिक्स बचा वन, डेसिमल पॉइंट आया zero, two five ज़ार टेन, थ्री पॉइंट फाइव यूनिट, क्योंकि सेंटीमीटर वगैरह देकर नहीं है। सो थ्री पॉइंट फाइव यूनिट ये क्यू पी आया। उसके बाद है question two, find the distance between the point A and Q. अब ये कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री पर बेस्ड क्वेश्चन है। सो हम क्या करते हैं, पहले ए लिख देंगे हम, ए है फाइव माइनस एट और क्यू है minus seven minus three. So let A x one y one is equals to five minus eight and Q जो कि है x two y two is equals to minus seven minus three, ठीक है। सो इसको एक्स वन वाई वन और इसको एक्स टू वाई टू अगर वैल्यू हमने दे दी है, so hence distance A Q, distance A Q कितना रहता है, under root x two minus x one whole square plus y two minus y one whole square, ये उसका फॉर्मूला है। अब ये फॉर्मूले में वैल्यूज पुट आउट करो, ये है एक्स वन है, ये है वाई वन, ये है एक्स टू, ये है वाई टू, ठीक है। या तो इसको एक्स टू वाई टू दे सकते हो, इसको एक्स वन वाई वन दे सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं, but x two y one x one y two ऐसे नहीं दे सकते। Okay, so under root x two minus x one means minus seven minus five minus seven minus five whole square plus y two minus y one means minus three minus eight minus three minus minus eight whole square. So minus seven minus five minus twelve whole square plus minus minus plus eight plus eight आया और ये माइनस थ्री आया, ठीक है। So eight minus three five whole square, so twelve का स्क्वायर वन फोर्टी फोर और माइनस ट्वेल्व का भी square one forty four, so one forty four plus five का square twenty five, five plus four nine, four plus two six, one plus यहाँ पर कुछ भी नहीं है one, so one hundred sixty nine. So hence distance A Q is equals to under root one sixty nine means thirteen. So distance A Q कितना आया, थर्टीन हमारा आंसर होना चाहिए। सो स्टूडेंट ये था हमारा क्वेश्चन टू भी खत्म हो गया। देखो यहाँ से सॉल्व करना स्टार्ट किया था मैंने और यहाँ पर एंड हो गया हो। इसके बाद स्टूडेंट क्वेश्चन थर्ड है, if sine theta is seven by twenty five then find the values of cos theta and tan theta. ये ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियोज पर क्वेश्चन बेस्ड है। इसके लिए आपको ट्रिग्नोमेट्रिक आइडेंटिटीज पता होनी चाहिए, जो ज़्यादा नहीं है, सिर्फ थ्री ही ट्रिग्नोमेट्रिक आइडेंटिटीज है, उसमें के एक यूज़ करेंगे हम। सो साइन थीटा की वैल्यू देकर है, ओके। और हमको एक बात पता होनी चाहिए कि sine square theta plus cos square theta is equals to one. यही क्यों यूज़ किया मैंने, क्योंकि कॉस स्क्वायर थीटा यानी कि कॉस थीटा ही बोल सकते हो फिलहाल में इसको, ये हमको चाहिए, उसकी वैल्यू तो पूछी है। सो साइन स्क्वायर थीटा, तो अभी वैल्यू नहीं पुट करता हूँ मैं, मैं लिखता हूँ सिर्फ cos square theta is equals to one, और ये साइन स्क्वायर थीटा यहाँ पर प्लस है, इधर जाने के बाद minus, so minus sine square theta, ठीक है। अब one minus sine square theta means seven upon twenty five इसका whole square. So one minus seven upon twenty five का अगर होल स्क्वायर करोगे भी आप तो भी कोई प्रॉब्लम नहीं, या तो फिर A plus B A minus B का भी यूज़ कर सकते हो आप, वैसे भी कोई प्रॉब्लम नहीं। फिर भी वन माइनस सेवन का square forty nine, twenty five का square six hundred twenty five, so six hundred twenty five one jar six hundred twenty five minus forty nine one jar forty nine upon six hundred twenty five. Six hundred twenty five में से अगर आप फोर्टी नाइन माइनस करते हो तो वो आएगा five hundred seventy six upon six hundred twenty five. ये वैल्यू है कॉस स्क्वायर थीटा की, बट हमको कॉस स्क्वायर थीटा नहीं चाहिए था, हमको चाहिए था सिर्फ cos theta. So hence cos theta is equals to five hundred seventy six का स्क्वायर रूट ट्वेंटी फोर और सिक्स हंड्रेड ट्वेंटी फाइव का square root twenty five. So cos theta की वैल्यू हमको पता चल गई, साइन थीटा की वैल्यू हमको दी गई थी, और अब टेन थीटा की वैल्यू पूछे है तो टेन मतलब sine upon cos. So now sine theta upon cos theta is equals to tan theta, hence tan theta is equals to sine theta means seven upon twenty five, upon means divided, cos theta means twenty four upon twenty five. Okay, so seven upon twenty five multiply कर देंगे हम, डिवाइड के जगह पर मल्टीप्लाई, तो इसका रेसिप्रोकल हो जाएगा twenty five upon twenty four, twenty five one ज़ार ट्वेंटी फाइव कट चुके हैं, सो सेवन अपॉन ट्वेंटी फोर ये वैल्यू आई थी टेन थीटा की। सो जो दो क्वेश्चन पूछे थे वो दोनों भी क्वेश्चन के आंसर हमने दे दिए, तो दो मार्क्स हमको मिल ही गए होंगे, ठीक है। ऐसा करते करते अब तो पास भी हो गए हम। अब क्वेश्चन फोर्थ है कि in figure chord M N and chord R S intersect at point D. M N और आर एस ये डी पर मिल रहे हैं, और ये दूसरी बात इंटरनली बाइसेक्ट, इंटरनली इंटरसेक्ट हो रहे हैं, है ना। अब आर डी देकर है फिफ्टीन, डी एस देकर है फोर, एम डी देकर है एट, तो फिर डी एन ये एक्स यानी कि क्वेश्चन मार्क है, ये पूछा गया है। और अगर आपको फॉर्मूला पता होगा तो कॉर्ड्स बाइसेक्ट, इंटरसेक्टिंग इंटरनली का, तो chord M N and R S intersects each other internally, internally ये इंटरसेक्ट कर रहे हैं और अगर ऐसा होगा तो hence M D into D N is equals to R D into D S होता है। M D into D N is equals to R D into D S. इसका रीज़न क्या देंगे हम, theorem of chords intersecting internally, अंदर के अंदर में ही अगर वो इंटरसेक्ट कर रहे होंगे कॉर्ड तो ये थ्योरम हम अप्लाई कर सकते हैं। एम डी की वैल्यू है 8, डी एन की वैल्यू है एक्स, आर डी की वैल्यू, डी एन की वैल्यू एक्स लिखो या डी एन ही लिखो, ऐसा कोई प्रॉब्लम नहीं, डी एन ही लिखता हूँ, एक्स क्यों बढ़ा दूँ मैं। आर डी देकर है 15 और डी एस देकर है 4। सो ये 8 इधर मल्टीप्लाई, इधर जाने के बाद divide, so D N is equals to 15 into four upon eight, four one jar four, four to jar eight, so two one jar two, two seven point five आना चाहिए। So hence D N is equals to two seven jar fourteen, one बचा, डेसिमल पॉइंट टेन हो गए, टू फाइव जार टेन, सेवन पॉइंट फाइव, और सेंटीमीटर वगैरह देकर नहीं है इसलिए हम भी यूनिट देंगे नहीं, वो नहीं दे रहे तो हम क्यों देंगे भला, है ना। तो ये था हमारा क्वेश्चन फोर्थ जो कि क्वेश्चन टू बी का था। उसके बाद पेज पलट रहा है और क्वेश्चन फिफ्थ जो कि लास्ट क्वेश्चन है टू बी का। Radius of circle is 10 centimetre, measure of an arc, ये आर दिख रहा है बट आर्क है ये, of the circle is 54 degree, find the area of sector associated with the arc. ये लास्ट लेसन जो था हमारा उस पर ये क्वेश्चन बेस्ड है। सो क्वेश्चन 5 देख रहे हैं, सर्कल है, उसकी रेडियस देकर है 10, दूसरी भी रेडियस 10 ही होंगी फिर, क्योंकि रेडियस तो सेम ही रहती है। और इसका जो आर्क का मेजरमेंट है ये 54 है, इसलिए ये भी एंगल 54 हो गया। और अब ये जो सेक्टर है पूरा इसका एरिया उन्होंने पूछा है। So now measure of arc is equals to measure of central angle is equals to theta is equals to 54 हम लिखेंगे, ठीक है। ये मन से नहीं लिख रहे हैं हम, वो थ्योरम वगैरह ही बताता है कि सेंट्रल एंगल जो है उतना ही मेजरमेंट उस आर्क का रहता है, ठीक है। वैल्यू यहाँ पर मैं दे क्यों नहीं रहा हूँ, क्योंकि यहाँ पर, अ, सॉरी वैल्यू मतलब क्या, नाम, नाम क्यों नहीं दे रहा हूँ, क्योंकि नाम में क्यों झंझट देना, है ना। So now R is equals to 10, theta is equals to 54 degree, और ये दो ही चीज़ें हमको चाहिए क्योंकि एरिया ऑफ सेक्टर का फॉर्मूला है theta, theta upon three sixty into pi r square है शायद, है ना। So hence area of sector is equals to theta upon three sixty into pi r square. Theta कितना है 54 अपॉन थ्री सिक्सटी इंटू पाई की वैल्यू कितनी होंगी, बाद में सोचेंगे, पहले हम लेंगे आर टेन इंटू टेन स्क्वायर है इसलिए। अब सेवन से तो कुछ कट नहीं रहा है इसलिए थ्री पॉइंट फोर्टीन ही लेता हूँ मैं, ओके। और सॉरी थ्री पॉइंट फोर्टीन देकर भी था, ठीक है। सो, अ, eighteen, eighteen to ज़ार थर्टी सिक्स, एटीन थ्री ज़ार फिफ्टी फोर, ये आए ट्वेंटी, टेन वन ज़ार टेन, टेन टू ज़ार, नहीं तो टेन से क्यों करूँ इसको, चलो वैसे ही रखता हूँ मैं। तो ये आया three into three point fourteen into hundred, three hundred fourteen divided by two, ठीक है, सॉरी ट्वेंटी। अब, अब, अब तो कुछ होने वाला नहीं है, इसको हमको सॉल्व ही करना पड़ेगा। सो फोर थ्री ज़ार ट्वेल्व, वन कैरी, थ्री वन ज़ार three plus one four, three three ज़ार nine upon twenty, so nine hundred forty two upon twenty अगर आप करोगे तो डायरेक्ट आंसर अगर मैं लिख दूँ तो चलेगा क्या, ट्वेंटी टू ज़ार, सॉरी ट्वेंटी फोर ज़ार एटी, फोर वन टू, ट्वेंटी सेवन ज़ार वन फोर्टी, बचे two, decimal point zero, twenty one ज़ार ट्वेंटी, ठीक है। चलो सॉल्व ही कर दिया। सो फोर्टी सेवन पॉइंट वन ये आएगा area of sector, area of sector, ठीक है। सो एरिया ऑफ सेक्टर का फॉर्मूला अगर आपको पता होगा तो फिर कोई दिक्कत नहीं है, ये भी आप सॉल्व कर सकते हो। फाइव क्वेश्चन हमने सॉल्व किए, फाइव क्वेश्चन में से कोई भी फोर क्वेश्चन आपको सॉल्व करने थे। एक्स्ट्रा क्वेश्चन अगर आप सॉल्व करते हो तो फिर से मैं कहता हूँ कि उसका अच्छा इंप्रेशन पड़ता है, ये याद रखो। उसके बाद स्टूडेंट क्वेश्चन थ्री ए है, जो कोई भी एक एक्टिविटी कंप्लीट करनी है और एक एक्टिविटी के लिए हमको दो एक्टिविटी देकर है। पर फिर से मैं कहता हूँ कि एक्टिविटी अगर आ गई तो फिर खुशी, अ, हमेशा खुश हो जाना चाहिए, क्योंकि ये बहुत ही ईजी होते हैं। अगर आपको ऊपर के हिसाब से आंसर नहीं आ रहे तो फिर नीचे से भी आप स्टार्ट कर सकते हो, बट वो मैचिंग वगैरह करके कोई भी आंसर निकल ही सकता है, बस हमारा दिमाग सही जगह पर चलना चाहिए। In figure X Y parallel to A C, X Y A C को पैरेलल है, two A X is equals to three A B X, A X two है यानी रेशो, तो बी एक्स थ्री का रेशो है। एक्स वाई अगर नाइन है तो find the value of A C, A C की वैल्यू फाइंड आउट करनी है और नीचे एक्टिविटी देके है। Two A X is equals to three A B X है, इसलिए ये बी एक्स को इधर लेकर आए, डिवाइड में चला गया और ये थ्री ही बचा यहाँ पर, और ये टू इधर आने के बाद नीचे चला गया थ्री बाई टू। फिर कंपोनेंडो यूज़ किया है, डिनोमिनेटर को प्लस कर दिया है, so A X plus B X कर दिया है, यानी कि हम भी क्या करेंगे थ्री प्लस ये डिनोमिनेटर प्लस कर देंगे टू, नीचे बी एक्स वैसे के वैसे ही है इसलिए टू जैसे के वैसे। Now three plus two five by two, Okay, now triangle B C A similar है ट्रायंगल बी वाई एक्स से, triangle B C A B Y X को सिमिलर है, दो लाइन पैरेलल है तो ये हो गया उसका करस्पॉन्डिंग एंगल, ये भी हो गया करस्पॉन्डिंग एंगल, ये है कॉमन एंगल इसलिए सिमिलर है, तो कोई भी दो एंगल चाहिए इसलिए A A test of similarity. Okay, उसका, उसको सॉल्व नहीं करना है ना कुछ ना कुछ, बस बॉक्सेस फिलअप करने थे हमको। देन अगर ट्रायंगल सिमिलर है तो उनका रेशियो जो होता है साइड का वो भी हम इक्वल ले सकते हैं रेशियो को। So B A upon B X is equals to A C upon X Y, corresponding sides of similar triangle. Okay, और बी ए जो है उसकी वैल्यू कितनी है फाइव, बी एक्स की वैल्यू कितनी है टू, इसलिए इसको फ्रॉम वन दे देंगे हम, is equals to A C upon nine. So hence A C is equals to, ये नाइन इधर डिवाइड है उधर जाने के बाद multiply upon two, so nine five ज़ार fifteen upon two, hence sorry nine five ज़ार फिफ्टीन लिखा मैंने, nine five ज़ार forty five upon two, so hence two two ज़ार फोर, टू टू ज़ार फोर बचा वन, डेसिमल पॉइंट हो गया टेन, टू फाइव ज़ार टेन, ट्वेंटी टू पॉइंट फाइव ये हमारा आंसर होना चाहिए। सो इसी की वैल्यू है ट्वेंटी टू पॉइंट फाइव और थ्री मार्क्स का क्वेश्चन है स्टूडेंट, इसको तो कैसे ही गलत नहीं आना चाहिए। ओके, और ज़्यादा कुछ करना भी नहीं था हमको। उसके बाद स्टूडेंट क्वेश्चन टू है, वो नहीं पसंद तो ये सॉल्व करो। If secant containing chord A B and C D of a circle intersect outside the circle, secant है ए बी और सी डी ये इंटरसेक्ट कर रहे हैं outside the circle point E पर, तो A E into E B, A E into E B is equals to C E into E D, ये हमको एक प्रूफ करना है। चलो प्रूफ करते हैं। In triangle A D E, in triangle A D E and C B E, ये दो ट्रायंगल की बात चल रही है, ये वाला ट्रायंगल ये और ये। Angle A E D common angle की बात देखो, ये बात तो अब यहाँ पर ऐसे समझते हैं, एक एक लाइन टू लाइन समझेंगे हम, ठीक है। कॉमन एंगल कौन सा होगा, ई का, ई ही रहेगा ना, वही एंगल की बात चल रही है, इसलिए एंगल और यहाँ पर मैं ई दे देता हूँ, ठीक है। अब बची जगह ये और ये, ए डी ई ये जो ट्रायंगल है उसके साथ सिमिलर बताना है हमको सी बी ई, ठीक है। अब ये जो ए है इसके टोटली अपोजिट इधर सी दिख रहा है, इसलिए हम यहाँ पर ए के जगह पर यहाँ पर सी लिख सकते हैं। और बी का जो अपोजिट है, ये देखो ये डी, ये डी, डी के अपोजिट में क्या है इधर बी, इसलिए यहाँ पर हम बी ले सकते हैं। समझ में आ रहा है, कॉमन एंगल है। Angle D A E, angle D A E congruent है बी सी ई को, बी सी ई यानी ये एंगल कॉन्ग्रुएंट है बोलते हैं ये एंगल को। और अब ये क्यों है भाई मुझे तो नहीं पता, बताओ बोला आप।
क्योंकि ये दोनों एंगल किसमें है, एक ही आर्क को इंस्क्राइब्ड है ना, बी डी को। बी डी संभव 70 का है तो ये 35, ये 35 का होगा ही, है ना, क्योंकि angles, angles inscribed in same arc, एक ही आर्क में अगर एंगल इंस्क्राइब्ड है तो सेम ही होंगे ना मेरे भाई, आ रहा है ना समझ में? देखो अब आपको ही समझना है उसको। Hence triangle A D E, A D E similar है सी बी ई से, ट्रायंगल सी बी ई से, एंगल एंगल टेस्ट से, so A A test of similarity. और अगर ऐसा होगा तो उसके रेशो आप सेम ले सकते हो ना। सो ए ई अपॉन, ये देखो A E upon C E is equals to हम लेंगे ई डी। अब मैं ई डी क्यों ले रहा हूँ वो भी एक बात ध्यान रखो, क्योंकि ये देखो यहाँ पर ई डी है और ये सी ई इधर है, ये देखो इधर का डिवाइड इधर जाएगा तो वो मल्टीप्लाई हो जाएगा, इसलिए ऊपर ई डी ही चाहिए, ठीक है। तो सी ई ई डी आ गया, ये सी ई ई डी। अब ए ई के साथ इधर क्या चाहिए, ई बी, ये क्वेश्चन में, सो इसलिए ई बी ले रहा हूँ मैं। बोला था ना मैंने आपको ऊपर नीचे सभी जगह ध्यान रखो, बस वही लाना है हमको। हेंस ए ई और ये ई बी इधर, अ, ई बी क्या है, डिवाइड इधर जाने के बाद multiply, so hence A E into E B is equals to C E into E D, hence proof. जो चाहिए था, जो पूछा गया था वही हमने उनको दे दिया। देखो बोला स्टूडेंट 5-6 बॉक्स भरने हैं 3 मार्क्स के लिए, कौन दे सकता है? इतना अच्छा दिल तो हर किसी का नहीं होता, ये पेपर बनाने वालों का दिल इतना अच्छा है, ये बात याद रखो। उसके बाद में स्टूडेंट क्वेश्चन 3 बी का नंबर आ चुका है। Solve any 2 of the following sub question, 3 3 marks each है, 3 क्वेश्चन है उसमें के कोई भी दो सॉल्व, अ, सॉरी 4 क्वेश्चन है उसमें के कोई भी 2 ही सॉल्व करने हैं और 6 मार्क है, यानी कि 3-3 मार्क का वेटेज रखते हैं ये क्वेश्चन। उसका फर्स्ट क्वेश्चन है, in triangle P Q R point S is the mid point of Q R, point S mid point है इसलिए पी एस ये मीडियन भी हो जाएगी अगर आपको एक्स्ट्रा knowledge चाहिए ही तो। पी क्यू क्या है 11, पी आर कितना है 17 और पी एस कितना है 13। सो क्यू आर को फाइंड करना है, ये क्यू आर को। और अगर आपको याद आ रहा होगा इसको देखकर, अगर आपको अपोलोनियस थ्योरम याद आ गया ना तो फिर समझ लो आपको मार्क्स मिल चुके हैं। सो नहीं भी याद आया तो मैं हूँ ना, कहाँ जाने वाला हूँ मैं, वीडियो तो बनाता ही हूँ। तो आप बोल रहे होगे दिल के दिल में जाने दो ना सर, क्यों बता ही दो, तो चलो बता ही देंगे। क्वेश्चन 3 बी उसका फर्स्ट देखेंगे हम। देखो students पॉइंट एस मीडियन है, sorry point S mid point है, इसलिए पी एस मीडियन हो रही है। So in triangle P Q R S is the mid point of side Q R. Side Q R का पॉइंट एस मीडियन है, hence P S is the median. और मीडियन अगर होगी ना तो अब हम अपोलोनियस थ्योरम यूज कर सकते हैं। Hence by Apollonius theorem, Apollonius theorem के हिसाब से P Q square into, sorry, P Q square plus P R square, P Q square plus P R square is equals to ये मीडियन का ट्वाइस का square, so two P S square plus, अब कोई भी लो, क्यू एस लो या एस आर लो, so twice Q S square, ठीक है। और अब इसमें ज़्यादा से ज़्यादा वैल्यू हमको देकर है ही। Now P Q square means 11 का square plus P R square means 17 का स्क्वायर, है ना, is equals to two into P S का स्क्वायर मीन्स 13 का square plus twice Q S square. 11 का स्क्वायर 121, 17 का स्क्वायर 289, 2 इंटू 13 का square 169 plus twice Q S square. So 9 plus 1 10, 1 carry, 8 plus, mm, 8 plus 2 10 plus 1 11, 1 carry, 2 plus 1 3 plus 1 4, 410। ये माइनस करूंगा मैं, ये देखो यहाँ का यहाँ ही nine two ज़ार eighteen, one carry, six two ज़ार twelve plus one thirteen, one carry, two one ज़ार two plus one three, three hundred thirty eight minus करूंगा क्योंकि ये प्लस है, is equals to twice Q S square ही बचा यहाँ पर। 410 में से 338 अगर आप माइनस करते हो तो 72 बचना चाहिए, और ये 2 इधर मल्टीप्लाई इधर आने के बाद divide is equals to Q S square ही बचा। Hence Q S square is equals to 36, 72 by 2 36, hence Q S is equals to 6, और जो कि हमारा आंसर नहीं था, है ना, सरप्राइज, क्योंकि क्यू एस की वैल्यू है, हमको पूछा है क्यू आर, अब एस मिड पॉइंट है तो फिर इसको दे देंगे 1, ये पहले पॉइंट को, और एस मिड पॉइंट है तो Q S is equals to S R, और क्यू आर ये रहेगा क्यू एस के double. So now Q R is equals to twice Q S from 1 लिखो या S is the mid point लिखो, ऐसा कोई प्रॉब्लम नहीं है। So is equals to 2 into 6, hence Q R is equals to six two jar twelve. So Q R की वैल्यू 12 है। अब हमारा आंसर खत्म हो चुका है। देखो स्टूडेंट, यहाँ से मैंने सॉल्व करना स्टार्ट किया था, आप स्क्रीनशॉट ले सकते हो, और यहाँ पर वो क्वेश्चन खत्म हुआ, ठीक है। उसके बाद क्वेश्चन थ्री बी का ही सेकंड क्वेश्चन है, prove that tangent segments drawn from an external point to a circle are congruent. ठीक है, तो स्टूडेंट इसके लिए ये जो लेसन है सर्कल्स उसका पहला ही थ्योरम है और ये एक्टिविटी में ही देकर है, इसको सॉल्व भी कर कर नहीं दिया गया है पूरी तरह से, इसलिए ये ऐसा यानी नॉर्मली लगता है पहले पहले क्वेश्चन तो आने के चांसेस कम है, बट इन्होंने दे दिया, ये एक बहुत अच्छी बात है कि वेराइटी दिख रही है क्वेश्चन पेपर में। तो ये सर्कल हम ड्रॉ करेंगे, ओके, उसके बाद बाहर एक्सटर्नली ये मीट रहे, मीट कर रहे हैं, ओके। अब ये टेंजेंट सेगमेंट हो गया और ये है जो ये इतना एरिया है, ये जो है इसको टेंजेंट सेगमेंट कहा जाता है। तो हम एक सर्कल लेंगे जिसमें ए देंगे हम सेंटर, ओके, पी और क्यू यहाँ पर सपोज वो मीट हो रहे हैं, तो ये हम ज्वाइंट अगर करें तो टेंजेंट ये कभी भी परपेंडिकुलर रहती है रेडियस को, और सपोज वो डी पर मिल रहे हैं, इतना हम अज्यूम करना है हमको। और अगर ऐसा होगा सो डीपी और D Q, sorry DP और डी क्यू ये दोनों टेंजेंट सेगमेंट इक्वल है, ये हमको प्रूफ करना है। सो प्रूफ दैट अगर आया तो गिवन टू प्रूफ, प्रूफ ये चाहिए, और अगर कंस्ट्रक्शन होगा तो कंस्ट्रक्शन भी उसमें आपको लिखना ही पड़ेगा। सो हेंस गिवन है A P and A Q are two radii of circle with centre A. Centre A वाला सर्कल है, उसके ए पी और ए क्यू ये दोनों रेडियस है। D P and D Q are two tangents, ये टेंजेंट ज़्यादा कुछ गिवन हम लिखेंगे नहीं, उसमें हम टाइम पास करने वाले नहीं है। और टू प्रूफ है D P is equals to D Q, ये हमको प्रूफ करना है। और ये कौन से है, सेगमेंट, ठीक है, क्योंकि सेगमेंट की बात है, लाइन तो कभी इक्वल नहीं रह सकती। देन प्रूफ, प्रूफ करने के लिए स्टूडेंट हमको दो ट्रायंगल अगर हमने कॉन्ग्रुएंट बता दिए तो फिर उसका करस्पॉन्डिंग साइड्स भी कॉन्ग्रुएंट हो गए ही, इसलिए हम क्या करेंगे, triangle P A D in triangle P A D and triangle Q A D, Q A D में हम जाएंगे, okay. Segment P A is equals to Q A, क्योंकि रेडाई ऑफ सेम सर्कल है। Segment P A is congruent to segment Q A, radii of सेम सर्कल, एक ही सर्कल के रेडियस है वो तो सेम होना ही चाहिए, एक चीज़। दूसरी बात, जो एंगल है A P D equal to A Q D है, ईच 90 डिग्री है। Angle A P D is congruent to angle A Q D, each 90 degree, दोनों भी 90 डिग्री है। और ए डी ये कॉमन साइड है दोनों में, so segment A D is congruent to segment A D, common side. और ऐसा होगा साइड एंगल साइड टेस्ट से ये ट्रायंगल कॉन्ग्रुएंट होते हैं, so triangle A P D congruent to triangle Q A D. So side angle side बोलो या 90 डिग्री है इसलिए हाइपोटेनस और ये side hypotenuse side test, hypotenuse side test के हिसाब से ये कॉन्ग्रुएंट होते हैं। और अब कॉन्ग्रुएंट अगर होंगे तो अब आप तीनों में से कोई भी साइड इक्वल ले सकते हो। Hence segment D P is congruent to segment D Q, corresponding sides of congruent triangle, hence proved. इसलिए ये प्रूफ हम कर चुके हैं। तो देखो स्टूडेंट, यहाँ से मैंने सॉल्व करना स्टार्ट किया था और यहाँ पर वो क्वेश्चन एंड हो गया। उसके साथ ही क्वेश्चन थ्री बी का थर्ड क्वेश्चन का टाइम आ चुका है। Triangle P Q R similar है ट्रायंगल एल टी आर से। In P Q R, P Q, Q R और पी आर की साइड देकर है, कंस्ट्रक्ट करना है ट्रायंगल पी क्यू आर और एल टी आर जैसे such that P Q upon L T is three by four. So ये प्रैक्टिस सेट 4.1 का सेकंड क्वेश्चन है स्टूडेंट, उसको आप एक्सप्लेनेशन मैंने इसका बहुत ही अच्छे तरीके से वीडियो में किया भी हुआ है, और फिर भी आप एक्सप्लेनेशन के साथ साथ हम यहाँ पर सॉल्यूशन भी देख लेंगे। देखो स्टूडेंट, ट्रायंगल जो है उसमें एल टी ये 4 पार्ट है और पी क्यू 3 पार्ट है, इसका मतलब पी क्यू छोटा है और दोनों में आर ये जो है ये कॉमन है, इसलिए अगर मैं ऐसे ट्रायंगल ड्रॉ करूँ तो ये आर हो जाएगा, ये है P Q R, P Q R, तो ये हो जाएगा एल टी आर, ऐसे वो ट्रायंगल आएगा। उसमें वैल्यूज देकर है कि पी क्यू है 4.2, क्यू आर है 5.4, पी आर है 4.8, ठीक है, और इनका रेशियो है three is to four, P Q upon L T is equals to three by four है। ओके, तो ये ट्रायंगल अगर सिमिलर है तो P Q upon L T three by four बोलो या L R, sorry L R लेने से अच्छा कहाँ गया वो P Q P R upon L R, ये भी थ्री बाय फोर ही होगा, और Q R upon T R ये भी क्या होगा थ्री इज टू फोर ही होगा। ठीक है, ये बात बताने की जरूरत नहीं पड़ना चाहिए। अब हमको क्या करना है, आर क्यू लाइन एक्सटेंड करेंगे हम 5.4 लेकर यहाँ तक के, तो आपको क्लियर होगा ही, है ना।
तो ये मैं लाइन ड्रॉ करूंगा एक, ये है पॉइंट आर और आर क्यू है 5.4, इसलिए मैं ले, लेने वाला हूँ 5.4, ये है 5.4, ठीक है। इसको थोड़ा सा एक्सटेंड करूँगा मैं, अच्छे से पॉइंट दिखना चाहिए। सो ये है आर क्यू, ठीक है। उसके बाद मैं नीचे एक एक्यूट एंगल लूँगा, ये ले रहा हूँ मैं एक्यूट एंगल, ठीक है। अब ये एक्यूट एंगल के <coughs> मुझे चार पार्ट करने हैं। अब चार पार्ट क्यों करने हैं? क्योंकि यहाँ पर देखो चार है, ज़्यादा क्या है थ्री इज टू फोर में ज़्यादा बड़ा नंबर क्या है फोर, इसलिए मुझे फोर पार्ट करने हैं स्टूडेंट, समझ में आ रहा है। इसलिए मैं क्या करूँगा, इसके फोर पार्ट लूँगा। और फोर पार्ट कैसे लूँगा, मेरे कंपास में ज़्यादा डिस्टेंस एकदम कम भी नहीं और एकदम ज़्यादा भी नहीं, ऐसा डिस्टेंस लूँगा कि जहाँ पर चौक जो कंपास है वो घूमना चाहिए, है ना। सो इसलिए मैं आर पर रखूँगा और आर पर के मैं क्या करूँगा, फोर इक्वल सेक्शन लेने हैं मुझे, सेगमेंट्स बोलेंगे हम उनको। सो यहाँ पर रखने के बाद देखो यहाँ पर रख रहा हूँ मैं, और यहाँ पर रखकर मैं वन, फिर से रख के टू, फिर से रखने के बाद थ्री, देखो थ्री हुआ नहीं पूरा, ये थ्री, और फिर से रखने के बाद फोर, ठीक है। अब होप करता हूँ मेरा जो मेरी डायग्राम है वो राइट आ जाए, क्योंकि अब आपको दिखना भी चाहिए और मुझे भी ड्रॉ करते आना चाहिए, इसलिए वो हाथ टेढ़े मेढ़े सब जैसे करना पड़ता है, है ना। सो ये जो हर पॉइंट है ये R one, R two, R three और आर फोर हम दे देंगे, ओके। अब मेन खास बात हमारी आती है कि हम ये क्यू और आर थ्री को ज्वाइंट करेंगे, क्योंकि ये जो आर क्यू है कितने हिस्से हैं, तीन, और टी आर कितने हिस्से हैं, फोर। तो ये थ्री जो हिस्से हैं, जो थ्री पार्ट्स है, वो पार्ट्स हम दे देंगे आर क्यू को। आया समझ में? और अब इसका जो एंगल होगा, इसको लाइन पैरेलल ही रहेंगी ना, तो इसलिए ये करस्पॉन्डिंग एंगल्स है, है ना, और करस्पॉन्डिंग एंगल कॉन्ग्रुएंट होते हैं, इसलिए ये एंगल जितना है उतना ही ये एंगल, इसलिए इसके ही मेजरमेंट का एंगल यहाँ पर हमको ड्रॉ करना है। और वो कैसे ड्रॉ करेंगे हम, कंपास में थोड़ा डिस्टेंस लेंगे, ठीक है। कंपास में डिस्टेंस लेने के बाद हम आर थ्री पर रखेंगे, आर थ्री पर रखने के बाद इसको एक आर्क हम ड्रॉ करेंगे, उतना ही डिस्टेंस कंटिन्यू रखते हुए यहाँ पर आर फोर पर रखकर हम ड्रॉ करेंगे, उल्टा ही हो जा रहा है, यही घूम जा रहा है, आयरन टी भी घूम जा रहा है, पेंसिल घूमने की तो। ओके, उसके बाद यहाँ पर रखने के बाद ये दो पॉइंट मिले हमको, तो यहाँ पर रखने के बाद ये मेजरमेंट तक एक्सटेंड करो कंपास को। ओके, एक्सटेंड कर लिया। अब ये यहाँ पर हम ज्वाइंट करेंगे, ठीक है। यहाँ पर भी वैसे ही करेंगे आप, यहाँ पर रखेंगे और इसको एक्सटेंड कर दिया है था ही उतना ही मेजरमेंट रख के यहाँ पर। अब ये लाइन अगर आप ड्रॉ करोगे तो वो हो जाएगी टी, पॉइंट टी मिल जाएगा हमको। सो ये पॉइंट टी हमको मिल गया है। ओके, अब आर क्यू है 5.4, आर पी कितना है 4.8, तो फिर लो कंपास में 4.8, 5 6 7 8, ये है 4.8, आर पर रखेंगे और ये क्यू पी है 4.2, ये 4.1, 4.2, ये हो गया 4.2, ये क्यू पर रखूँगा मैं, ये मिल गया 4.2। इनको ज्वाइंट करने के बाद ट्रायंगल मिल जाएगा। तो point P Q, P Q R ये मिल गया है, ये है 4.8 और ये है 4.2, बट टी मिला है, आर मिला है, बट एल नहीं मिला। फिर से ये जितना एंगल होगा उतना ही एंगल ये अगर लिए हमने तो लाइन पैरेलल निकल जाएगी। सो इसलिए वही काम करेंगे जो हमने अभी तक किया था कि सेम एंगल निकालना है, कॉमन सॉरी कॉन्ग्रुएंट एंगल, इसलिए ये डिस्टेंस रखते हुए क्यू पर रखकर आर्क, वैसे ही टी पर रखकर आर्क, उसके बाद इस आर्क पर रखकर यहाँ इतना मेजरमेंट लेंगे हम। थोड़ा सा बाहर जा रहा है वो, अब थोड़ा सा अंदर आ गया, अब यहाँ पर रखने के बाद भी उतना ही, ठीक है, ये आर्क मिल गया। और अब इसको जब हम एक्सटेंड करेंगे तो हमको पॉइंट एल मिल जाएगा। और ये था हमारा कंस्ट्रक्शन, हमारा ओरिजिनल ट्रायंगल ये है, ठीक है, समझ में आ रहा है, ये वाला ट्रायंगल ओरिजिनल है। तो ये तो हमने कंस्ट्रक्शन के लिए ज्वाइन किया, बट कोई भी इरेज कुछ भी नहीं करना है, सभी मार्किंग्स वगैरह दिखनी चाहिए कि आपने क्या-क्या किया था। तो स्टूडेंट ये था हमारा कंस्ट्रक्शन जिसने ज़्यादा से ज़्यादा टाइम ले लिया है मेरे एक्सप्लेनेशन का। इसके बाद क्वेश्चन थ्री के बाद में है लास्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन थ्री भी का fourth question, prove that cot theta plus tan theta is equal to cosec theta into sec theta. ये भी एक प्रॉब्लम सेट का क्वेश्चन है, क्वेश्चन सिक्स का फोर्थ क्वेश्चन है शायद ये, अब मुझे अच्छी तरह से याद नहीं है, मैं जब इसके एक्सप्लेनेशन वगैरह देख रहा था तो आंसर की में मुझे मिले थे। ओके, तो ये है क्वेश्चन फोर का फोर्थ। इसके आंसर जब मैं ढूंढ रहा था, क्योंकि एक्सप्लेन करने के लिए थोड़ा बहुत study भी करना पड़ता है ना, तो study करते करते मुझे ये एक्सरसाइज में ही मिले थे हमारे प्रैक्टिस सेट में। सो एल एच एस देकर है हमको cot theta plus tan theta, ठीक है। अगर ये एल एच एस हम आर एच एस प्रूफ कर देते हैं तो वो प्रूव हो जाएगा। अब cot theta means one upon tan theta होता है, ठीक है, और टेन थीटा जैसे कि वैसे ही अगर रीज़न देना है आपको तो लिख सकते हो कि cot theta is equals to one upon tan theta होता है। ये रीज़न भी लिखते चलेंगे हम जबकि आपको अच्छी तरह से समझ में आए। उसके बाद क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे, यहाँ पे कुछ नहीं है, मतलब one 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 jar one plus tan into tan, tan square theta upon tan into one tan theta. Okay, one plus tan square theta मतलब सेक्स स्क्वायर थीटा होता है अपॉन टेन थीटा। हम इसका रीजन भी लिखेंगे, one plus tan square theta is equals to sec square theta. Okay, अब sec square theta means one upon cos square theta है और डिवाइडेड बाय ये जैसे कि वैसे वन अपॉन टेन थीटा था ना ये, so one upon tan theta means sine theta upon cos theta, sine theta upon cos theta. So इसके रीजन दो है कि sec square theta is equals to one upon cos square theta और tan theta is equals to sine theta upon cos theta, ये दो रीजन है उसके, ठीक है। So one upon cos square theta One upon cos square theta, divide के जगह पर लिखूंगा मैं मल्टीप्लाई, और इसका हो जाएगा reciprocal, so cos theta upon sine theta, और एक कॉस थीटा कट हो चुका है, so one upon cos theta into one upon sine theta ही बचा है, और वन अपॉन कॉस थीटा मतलब क्या होता है sec theta into one upon sine theta means cosec theta. इसका रीज़न आप दे सकते हो कि one upon cos theta is equals to sec theta, one upon sine theta is equals to cosec theta, ये उसका रीज़न है, और is equals to R H S, ये है हमारी राइट हैंड साइड। तो इस टाइप से हमको प्रूफ करना था, जो कि हमने प्रूफ कर दिया है। तो आपको अगर लिखना है तो आप लिख सकते हो वीडियो को पॉज करके। यहाँ से मैंने सॉल्व करना स्टार्ट किया था, क्वेश्चन नंबर फोर था हमारा थ्री बी का, और यहाँ तक वो पहुँच गया था, ठीक है। उसके साथ ही क्वेश्चन थर्ड तो हमारा पूरी तरह से खत्म हो गया। अब बचे हैं क्वेश्चन फोर्थ। क्वेश्चन फोर्थ में है solve any two of the following sub question. Eight marks के लिए ये क्वेश्चन है, एट मार्क्स के लिए दो क्वेश्चन है, तीन क्वेश्चन में से कोई भी दो सॉल्व करो, एट मार्क्स आपको मिल जाएंगे, फोर मार्क का वेटेज है। सो फर्स्ट क्वेश्चन देखेंगे हम, the sides of smaller triangle out of two similar triangle, दो ट्रायंगल सिमिलर है, एक स्मॉलर है एक बिगर है, तो ऐसा अगर होगा तो छोटे साइड, अ, ट्रायंगल के साइड है फोर फाइव सिक्स, जैसे कि ए बी सी लेंगे हम इसको, सो ये है फोर, ये फाइव, ये सिक्स। बड़े ट्रायंगल को लेंगे हम पी क्यू आर और उसका पेरीमीटर देकर है नाइन्टी सेंटीमीटर, तो बड़े ट्रायंगल के साइड कितने हैं, तो इसमें हम लिखेंगे ट्रायंगल ए बी सी। ये डायग्राम आपको लिखना है क्योंकि ट्रायंगल्स का नाम उधर नहीं देकर था, बट अपन ने लिया है, ठीक है। ये क्वेश्चन है और ये क्वेश्चन का आंसर लिख रहा हूं मैं। So triangle A B C similar to triangle P Q R है, ठीक है। और अगर ऐसा होगा तो फिर हम इसके साइड्स क्या ले सकते हैं, उसका रेशो इक्वल लिख सकते हैं, hence A B upon P Q is equals to B C upon Q R is equals to A C upon P R, corresponding sides of congruent, uh, sorry similar triangle. So let AB upon PQ is equals to BC upon QR is equals to AC upon PR. इनका रेशो सपोज कांस्टेंट है, क्योंकि रेशो तो कांस्टेंट होगा ही, बट हमने K बताया उसको, ठीक है। Now put the values four upon PQ is equals to five upon QR is equals to six upon PR is equals to K, ठीक है।
नाउ एक एक को हम वैल्यूज वापस दे देंगे। So 4 upon P Q is equals to K, 5 upon Q R is equals to K और 6 upon P R is equals to K. Okay, अब ये के इधर डिवाइड आया, पी क्यू मल्टीप्लाई में आया, so P Q is equals to 4 upon K, Q R is equals to 5 upon K और P R is equals to 6 upon K. ठीक है, ये के इधर आने के बाद डिवाइड, ये इधर जाने के बाद मल्टीप्लाई, सो पी आर बजा इधर के आया। ठीक है, अब इसको नंबर 1 देते हैं क्योंकि इसका काम हमको आने वाला है। So in triangle P Q R perimeter of triangle P Q R is equals to P Q plus Q R plus P R. Perimeter है ना, पेरीमीटर का फॉर्मूला है तीनों भी साइड की प्लस ट्रायंगल में। सो पेरीमीटर कितना है 90 is equals to P Q कितना है 4 अपॉन के प्लस क्यू आर कितना है 5 अपॉन के प्लस पी आर कितना है 6 अपॉन के। अब डिनोमिनेटर सेम है इसलिए न्यूमरेटर की प्लस होगी। सो 90 is equals to 6 plus 4 10 plus 5 15 upon के। ठीक है, सो के इधर गया 15 upon 90, 15 one are 15, 15 six are 90, hence k is equals to 1 by 6। So put in equation 1, ये तीनों भी इक्वेशन 1 थे। So hence P Q is equals to 4 upon मतलब divide, so divided by 1 by 6 is equals to 4 multiply by 1 by 6 का reciprocal 6 by 1, so 6 four are 24 centimetre लिखेंगे आप, सेंटीमीटर लिखो या नहीं लिखो, हम्म, लिख देता हूँ, नहीं, नहीं लिखना पड़ेगा क्योंकि देकर ही नहीं है वैल्यूज यानी unit. So Q R is equals to 5 divided by 1 by 6, इसका मतलब है 5 इंटू 6 30, और P R is equals to है 6 इंटू 1 बाई 6, मतलब 6 into 6 is equals to 36 from 1। और sides of triangle R are 24, 30 and 36। ये हमारा क्वेश्चन का आंसर है। तो देखो स्टूडेंट, यहाँ से सॉल्व किया था मैंने, होप करता हूँ आप स्क्रीनशॉट ले रहे होगे, और यहाँ पर उसका आंसर खत्म हुआ। ठीक है, इसके साथ ही क्वेश्चन 4 का फर्स्ट क्वेश्चन तो खत्म हो गया। चलो सेकंड क्वेश्चन देखेंगे। In figure P is the centre of circle having diameter AB, M is the point on the circle. If measure of angle PMB is 50 degree then find. ये तीन वैल्यूज फाइंड आउट करनी है। तो ये वैल्यूज फाइंड आउट करने के लिए ज़्यादा हार्ड क्वेश्चन नहीं है, बट ज़्यादा लंबा क्वेश्चन है, बस थोड़ा सा इसका एक्सप्लेनेशन बड़ा है। तो इसके लिए हम क्या करेंगे, पहले तो measure of arc M X B पूछा है। एम एक्स बी ये आर्क का मेजरमेंट कितना होगा, बी ए एम ये आर्क के डबल, या तो बी पी एम ये आर्क के इतना, क्योंकि ये सेंट्रल एंगल है, ये इंस्क्राइब्ड एंगल है, है ना। तो हम क्या करेंगे, पहले एंगल्स फाइंड आउट कर लेंगे। एंगल्स फाइंड आउट कर लिए तो हमको पता चल जाएगा। सो पी बी एंड ये P B and P M are radii of circle, वो सर्कल के रेडियस है। Hence P B is equals to P M, है ना, होगा। So in triangle P B M, triangle P B M, triangle P B M is isosceles triangle. दो साइड अगर इक्वल है तो आइसोस्केलस ट्रायंगल होगा ही, और अगर वो आइसोस्केलस ट्रायंगल होगा तो angle P M B, angle P M B ये देकर है 50 डिग्री, तो ये भी 50 होगा ना। Angle P M B is equals to angle P B M is equals to 50 degree, isosceles triangle theorem, isosceles triangle theorem, ठीक है। अगर इक्वल साइड से तो उनके जो बेस एंगल्स है वो इक्वल रहते हैं, थ्योरम ही है। और hence angle B P M is equals to 180 minus angle P B M plus angle P M B. Triangle P B M की बात चल रही है, ये एंगल 50 है, ये एंगल 50 है, तो ये एंगल कितना होगा, 180 में से ये 50 प्लस 50 यानी 100 माइनस कर दो, है ना। So sum of triangle, sum of angles of triangle, triangle के जितने भी एंगल्स हैं उनकी सम जो है 180 डिग्री रहती है। So hence is equals to 180 minus 50 plus 50, 50 plus 50 100, 180 minus 100, hence measure of angle B P M is equals to 80 degree. Angle B P M कितना आया, 80 degree. Hence measure of arc B M, या तो हम नाम देंगे M X B, M X B is equals to measure of angle B P M is equals to 80 degree, क्योंकि सेंट्रल एंगल थ्योरम के हिसाब से, सेंट्रल एंगल थ्योरम है ना, ये क्या बोलता है सेंट्रल एंगल थ्योरम, जितना जो भी सेंट्रल एंगल है उतना ही मेजरमेंट उस आगे के आर्क का रहेगा। ओके, तो एक क्वेश्चन खत्म हो गया। दूसरा क्वेश्चन है A Y M, A Y M ये एम बी ए या तो ए बी एम इसके ही एंगल के डबल होगा इंस्क्राइब्ड एंगल थ्योरम से। Now angle P B M कितना है 50, एम बी पी कितना है 50 है ना, तो फिर एम बी ए भी कितना होगा 50। So measure of angle M B P is equals to measure of angle M B A is equals to 50 degree. इसका रीजन हम देंगे कि B dash P dash A, समझ में आया? ये एंगल है तो ये, ये, ये एंगल का नाम लो ए बी सी या तो फिर लो ए बी डी, सेम ही है, वही एंगल की बात चल रही है, नाम ही चेंज किया है ना सिर्फ, तो इसलिए वही 50 है। So hence measure of arc A Y M is equals to twice measure of angle M B A. ये है inscribed angle theorem, angle theorem और इंस्क्राइब्ड एंगल थ्योरम के हिसाब से two into fifty, hence measure of arc A Y M is equals to fifty two jar hundred degree. ठीक है, आया समझ में? तो ये हो गया 100 डिग्री। अब ये दोनों तक तो ठीक था, यहाँ से एक बार आप देख लो, यहाँ से सॉल्व कर रहा हूँ मैं। अब मैं इसके बाद शायद ही बताऊंगा, मुझे याद रहा तो वीडियो बड़ी हो जाएगी इसलिए नहीं बताऊंगा मैं। अब ये दोनों तक ठीक था, सिर्फ angle M A B, angle M A B ये फाइंड आउट करने की दिक्कत है हमको, पर वो भी दिक्कत पूरी हो गई क्योंकि एम एक्स बी ये आर्क हमने ऑलरेडी निकाल रखा है, और ये आर्क कितना निकाला था हमने, इसको शायद हमने 80 डिग्री निकाला था ना, ये 80 है तो इसलिए ये उसका हाफ हो जाएगा, ये तो बहुत ईजी हो जाएगा ना। So hence now measure of angle M A B is equals to half measure of arc M X B, inscribed angle theorem, inscribed angle theorem. और अगर ऐसा होगा तो half measure of arc M X B, measure of arc M X B 80 degree, so 80 degree का हाफ, सो ये आया 40 degree. Measure of angle M A B कितना आया 40 डिग्री। ये था फर्स्ट का आंसर, ये था सेकंड का आंसर और ये है थर्ड का आंसर। तो इस टाइप से स्टूडेंट हमने क्वेश्चन के आंसर सॉल्व कर दिए हैं। अब क्वेश्चन 3 बचा, a cylindrical ice cream pot, A cylindrical ice cream pot of radius 20 centimeter and height 60 centimeter is filled completely with ice cream. So एक आइसक्रीम का सिलेंड्रिकल पॉट है, इसलिए चलो सिलेंड्रिकल पॉट हम ड्रॉ करेंगे, ठीक है, जिसकी हाइट है 60 सेंटीमीटर, ये है उसकी हाइट 60 सेंटीमीटर और उसकी रेडियस है 20 सेंटीमीटर, ये है उसकी रेडियस 20 सेंटीमीटर। ओके, ये कंप्लीटली आइसक्रीम से भरा हुआ है। It was packed in ready to sell cone of radius 2 centimetre. इसको पैक किया गया है किसमें, रेडी टू सेल कोन में। ये है आइसक्रीम का कोन, ठीक है, जिसकी रेडियस है 2 सेंटीमीटर और हाइट है इसकी 10 सेंटीमीटर।
और इसमें फिलअप करके बेचा गया है उसको। और how many such cones can be filled, तो ऐसे कितने कोन्स ये सिलेंडर से भर सकते हैं यह हमको पूछा है। और जब भरने की बात आती है तो वॉल्यूम की बात आती ही है, है ना। So hence number of cones, इसके पहले हम थोड़ा सा वैल्यू लिख लेंगे। So let H one be height of cylinder, suppose H one height है सिलेंडर की जो कि एच वन है sixty centimetre, R one be the radius of cylinder, R one उसकी रेडियस है सिलेंडर की जिसको आर वन लिखेंगे हम twenty centimetre, H two be, H two को क्या लेंगे हम, हाइट ऑफ कोन जो कि है एच टू टेन सेंटीमीटर, और R two be radius of cone जिसको are to अभी बोला हमने जो कि है टू सेंटीमीटर। ठीक है, अब हम लिखेंगे कि number of cones can be filled, कितने कोन्स भर सकते हैं, जितना वॉल्यूम है एक कोन का, सॉरी वॉल्यूम है सिलेंड्रिकल पॉट का डिवाइडेड बाय वॉल्यूम है वन कोन का, एक कोन का जितना वॉल्यूम है उससे डिवाइड अगर करोगे तो आपको नंबर ऑफ कोन्स मिल जाएंगे। और सिलेंडर का वॉल्यूम है पाई आर स्क्वायर एच, और वन वन ही लिखूंगा क्योंकि सिलेंडर में हमने वन वन दिए एच वन आर वन, और वॉल्यूम ऑफ वन कोन क्या रहता है one by three pi R square H, तो यहाँ पर टू टू देंगे क्योंकि कोन के लिए हमने टू टू यूज़ किया है। चलो वैल्यूज पुट आउट करने के पहले पाई पाई तो कट हो गए, आर वन क्या है ट्वेंटी, सो ट्वेंटी का स्क्वायर इंटू एच वन क्या है सिक्सटी, इधर है one by three, R two कितना है टू, उसका square into H two means ten, twenty का स्क्वायर फोर हंड्रेड इंटू सिक्सटी, ये थ्री देखो डिवाइड है तो डिवाइड का डिवाइड ऊपर जाने के बाद मल्टीप्लाई, ये टू का square four into ten, so ten four jar forty, forty one jar forty, ये बचे टेन, सिक्स थ्री जार एटीन, वन टू दो zero, so hence number of cones कितने आए one thousand eight hundred, so hence one thousand eight hundred cones can be filled completely, ये पूरी तरह से फिल्ड कर सकते हैं, ये पूरी तरह से भर जाएंगे। तो ये स्टूडेंट हमारा क्वेश्चन का आंसर था। उसके बाद स्टूडेंट देखेंगे हम क्वेश्चन फाइव जो कि लास्ट क्वेश्चन है, जो थ्री मार्क्स के लिए कोई भी एक सॉल्व करना है। फर्स्ट क्वेश्चन ये थोड़ा सा बेस्ड है आपके माइंड पावर पर, Starting from Anil's house, Anil के घर से चलना स्टार्ट किया है पीटर ने। Peter first goes 50 metre south. तो अनिल का हाउस हम लिख लेंगे, पहले ड्रॉ करेंगे, थोड़ी बहुत ड्राइंग आपकी इसमें अच्छी होनी चाहिए और डिस्टेंस की समझ आनी चाहिए। तो स्टूडेंट ये है डायरेक्शन, ये है ईस्ट, ये है वेस्ट, ये है नॉर्थ और ये है साउथ। ओके, अनिल का हाउस है, ठीक है। सो ये है अनिल्स हाउस। यहाँ से चलना स्टार्ट किया पीटर ने, 50 मीटर साउथ गया, साउथ नीचे में है तो ये 50 मीटर यहाँ पर आ गया। फिर 75 मीटर वेस्ट गया, वेस्ट इधर है, अब 50 से बड़ा ही होगा, यहाँ तक अप्रोक्सीमेट 50 आया होगा तो ये होगा ही 75। सो 75 मीटर चला वेस्ट की तरफ। 62 मीटर नॉर्थ, नॉर्थ ऊपर है तो ये 50 तक तो आ ही गया होगा, ये ऊपर थोड़ा सा 62 मीटर, 62 मीटर नॉर्थ की तरफ ऊपर में। फिर फाइनली 40 मीटर ईस्ट में, ईस्ट राइट साइड में है, सो ये ईस्ट, अ, कितना गया 40, तो 75 से छोटा ही होगा, ये होगा 40। और पहुंचा वो सलीम के हाउस पर। तो find the direct distance between Anil's and Salim's house. So Anil और सलीम का जो हाउस है इसमें डायरेक्ट डिस्टेंस है। ये फाइंड आउट करने के लिए स्टूडेंट हमको पहले हम पॉइंट्स लिख लेंगे, ए बी सी डी, यहाँ पर दे देंगे ई, ठीक है। सो ये ड्राइंग है, ये ड्राइंग को आपको निकालना ही पड़ेगा, आप पेंसिल का यूज़ करना। सो मार्क्स या तो मार्क, सिर्फ mark the points as A B C D E as shown in figure, as shown in figure. अब ज़्यादा एक्सप्लेनेशन नहीं दे सकता मैंने तो इंग्लिश का पैसेज ही हो जाएगा। तो फिगर में जैसा बताया है वैसे हमने मार्क कर लिए, उसको नाम दे दिए A B C D E. Construction करेंगे हम थोड़ा सा, कंस्ट्रक्शन क्या करेंगे हम, so extend D E and B A, D E और बी ए को ऐसे एक्सटेंड करो, यहां पर दे देंगे F, such that, such that they meet at point F. ऐसे एक्सटेंड करोगे जैसे समझो वो एफ यहां पर मिल रहे हैं। Okay, now quadrilateral F B C D is a rectangle. अब ये रेक्टेंगल क्यों हुआ? क्योंकि देखो स्टूडेंट डायरेक्शन जो है कभी भी 90 डिग्री रहते हैं, ईस्ट वेस्ट नॉर्थ साउथ एक में को परपेंडिकुलर है, तो परपेंडिकुलर है यानी कि राइट एंगल है तो वह स्क्वायर भी हो सकता है बट इक्वल साइड थोड़ी देकर, तो रेक्टेंगल तो है ही। सो ये अगर रेक्टेंगल है so B C is equals to D F हम ले सकते हैं, B C is equals to डी एफ, और ये कितना होना चाहिए 75। So opposite sides of rectangle, rectangle के अपोजिट साइड से इक्वल ले सकते हैं ना हम, है क्या नहीं, मन से थोड़ी लिख रहा हूं मैं, वो तो रेक्टेंगल के अपोजिट साइड इक्वल होते ही है। सो नाउ डी एफ की वैल्यू नहीं चाहिए हमको, ई एफ की चाहिए, but E F is equals to D F minus D E, क्योंकि इसका रीजन देंगे हम D dash E dash F, D और एफ के बीच में पॉइंट ई है कहीं तो भी। सो डी एफ कितना है 75, ये निकला। डी ई कितना है 40 मीटर, सो 75 में से 40 माइनस करो 35 मीटर, ये मिला ई एफ, ये हमको काम में आने वाला है 1। उसके बाद में C D is equals to B F, ये भी अपोजिट साइड्स ऑफ रेक्टेंगल। अगर ऐसा होगा तो फिर से इसको इक्वल टू, ये तो देना भूल ही गया मैं, 62, ओके, और ये भी अगर 62 है बी एफ, तो ए एफ कितना होगा, A F is equals to B F minus B A, इसका रीजन देख देंगे हम B dash A dash F, okay. So B F कितना है 62, बी ए कितना है 50, यानी कि ये आया 12 मीटर जो आया ए एफ, ओके। अब दो चीजें मिल गई स्टूडेंट, 35 और 12। अब बच्चा ये, ये है 90 डिग्री, पाइथागोरस थ्योरम लगाओ, आंसर खत्म। So now in triangle E F A angle F is equals to 90 degree, hence by Pythagoras theorem A E square is equals to E F square plus A F square. So 35 square plus 12 square, 35 का स्क्वायर कैसे निकालना है, 5 का स्क्वायर 25, 3 है बचा हुआ, 3 के आगे का नंबर क्या है 4, 3 4 ज़ार 12, 1225 प्लस 12 का स्क्वायर है 144, 5 प्लस 4 9, 4 प्लस 2 6, 1 प्लस 2 3, 1 अकेला है 1369, ये आया ए ई का स्क्वायर। सो ए ई कितना है 1369, ये 1225 से बड़ा है, इसका मतलब 35 से बड़ा नंबर होना चाहिए। वंस प्लेस में क्या आना चाहिए 7, तभी तो 49 बनेगा, इसलिए 37 का स्क्वायर हो सकता है। 37 का स्क्वायर हम फाइंड आउट करके देखेंगे, 7 का स्क्वायर 49, 4 कैरी, 7 थ्री ज़ार 21, 21 टू ज़ार 42, 45, 46, 48, 49, Seven three jar twenty one, twenty one two jar forty two, forty three, forty four, forty five, forty six. फिर से आया फोर कैरी, थ्री का square nine, nine plus four thirteen, आया one thousand three hundred sixty nine. तो ये है थर्टी सेवन का square. So A E is thirty seven metre. So hence the direct distance between Salim and Anil's house is 37 metre. 37 metre ये उनके बीच में का डायरेक्ट डिस्टेंस था। तो स्टूडेंट देखो इस टाइप से मैंने सॉल्व किया, आपको देखना ही है तो फिर से आप देख सकते हो। यहाँ से सॉल्व करना मैंने स्टार्ट किया था, फिर यहाँ तक आया था, आपने स्क्रीनशॉट ले लिया होगा, अब यहाँ तक वो कंप्लीट हुआ। उसके बाद स्टूडेंट क्वेश्चन फिफ्थ का ही लास्ट क्वेश्चन है जिसका मैं वेट कर रहा था, क्योंकि मैं कंटिन्यूअसली वीडियो बना रहा हूँ, मैं कहीं पर भी ब्रेक नहीं ले रहा हूँ। क्वेश्चन सेकंड है, show that the points A, B and C are the vertices of right angle triangle. ये भी आपको क्वेश्चन प्रैक्टिस सेट में मिल जाएगा। सो वर्टाइसेस फाइंड आउट करने के लिए दो साइड का स्क्वायर का प्लस अगर तीसरे साइड का इतना आता है तो कॉन्वर्स ऑफ पाइथागोरस थ्योरम के हिसाब से वो ट्रायंगल राइट एंगल ट्रायंगल हो जाएगा। सो उसके लिए हम पहले ए लिख देंगे फोर सेवन, बी लिख देंगे एट फोर और सी लिख देंगे सेवन एलेवन। ठीक है, हम ए बी, बी सी और ए सी ऐसे तीन वैल्यूज़ अगर हम फाइंड आउट कर दी, इनका डिस्टेंस अगर फाइंड आउट कर दिया तो फिर हम देखेंगे क्या कौन से साइड का स्क्वायर का प्लस तीसरे साइड कितना आता है। अगर आता है तो वो राइट एंगल ट्रायंगल है। और दूसरी बात ये देकर ही है कि राइट एंगल ट्रायंगल है तो इसका मतलब वो आना ही चाहिए, ये भी बात आपको याद रखनी है। चलो स्टूडेंट टाइम पास नहीं करते हैं, बहुत ही बड़ा वीडियो ऑलरेडी हो गया है। सो डिस्टेंस ए बी ये फाइंड आउट करने का फॉर्मूला है under root x two minus x one whole square plus y two minus y one whole square. But हम ऑलरेडी स्क्वायर ही ले लेंगे। So distance A B whole square is equals to under root गायब हो जाएगा आप, x two minus x one whole square plus y two minus y one whole square. ठीक है, चलेगा आपको। अब एक्स टू हम क्या करेंगे, इसको एक्स वन वाई वन ले लेंगे, इसको एक्स टू वाई टू ले लेंगे। So eight minus four whole square plus four minus seven whole square. So eight minus four whole square means four square plus four minus seven means minus three whole square. So four four are sixteen plus three three are nine is equals to twenty five. So A B का स्क्वायर आया ट्वेंटी फाइव, इसको दे देंगे हम नंबर वन जो काम में आने वाला है। वैसे ही distance B C इसका स्क्वायर ऑलरेडी कर लेंगे हम, x two minus x one whole square plus y two minus y one whole square. अब सी के पॉइंट्स क्या है, इसको ले लेंगे हम एक्स टू वाई टू, इसको ले लेंगे हम x one y one. So seven minus eight whole square plus eleven minus four whole square, so minus one whole square plus seven whole square, तो one plus forty nine is equals to fifty. So B C square आया फिफ्टी, ये है हमारा इक्वेशन टू। और ए बी हो गया, बी सी हो गया, बचा क्या सिर्फ A C. So A C whole square is equals to फिर से x two minus x one whole square plus y two minus y one whole square. अब ए है फोर सेवन, सी है सेवन इलेवन, एक्स इसको कंसिडर करेंगे हम एक्स वन वाई वन, इसको x two y two. So seven minus four whole square plus eleven minus seven whole square, so three whole square plus four whole square, nine plus sixteen, so ये आया ट्वेंटी फाइव। तो ए सी स्क्वायर आया twenty five, equation three. So from one two three, B C square is equals to A B square plus A C square दिख रहा है, देखो twenty five plus twenty five is equals to fifty है ना। तो अगर ऐसा होगा तो by converse of, by converse of Pythagoras theorem triangle A B C, नहीं ट्रायंगल ए बी सी नहीं लिखेंगे हम, if the sum of squares of two sides of a triangle is equal to the square of third side, then that triangle is right angled triangle. Hence AB, BC and AC are the vertices of right angled triangle. तो स्टूडेंट ये था मेरा एक्सप्लेनेशन। होप करता हूँ आपको वीडियो पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आया होगा तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करो, अपने फ्रेंड्स लोगों में रिकमेंड करो, अच्छी तरह से प्रैक्टिस करो। बेस्ट ऑफ लक आपको बोर्ड प्रैक्टिस पेपर के लिए, एग्जाम के लिए। मिलते हैं हम नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye.